हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा Deficiency of Zinc के बारे में। जिंक की कमी के कारण क्या है, लक्षण क्या है, क्या खाने से जिंक की कमी पूरी होती है, पूरी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। जिंक की कमी क्या होती है? शरीर को बेहतरीन रूप से कार्य करने के लिए विभिन्न प्रकार के vitamins और minerals की आवश्यकता होती है। इनमें से एक आवश्यक मिनरल है जिंक, जो भोजन में थोड़ी सी मात्रा में पाया जाता है। ये शरीर में सभी cells में पाया जाने वाला एक आवश्यक ट्रेस न्यूट्रिएंट्स होता है। इसकी ज़्यादातर मात्रा मांसपेशियों और हड्डियों में जमी होती है। ये बाल, आँख, नाखून, त्वचा, liver, prostate और वृषणों में भी पाया जाता है। हमारी बॉडी निम्न प्रक्रियाओं के लिए जिंक का उपयोग करती है, जैसे प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने के लिए, cells के विभाजन में मदद करने के लिए, सूंघने और जीभ के स्वाद के अनुभव को बनाए रखने के लिए, घाव भरने की गति को बढ़ाने के लिए। जिंक किसी व्यक्ति के विकसित होने की प्रक्रिया में भी मदद करता है। ये गर्भवती महिलाओं और साथ ही साथ बढ़ते बच्चों के लिए एक आवश्यक मिनरल होता है। यदि आप भोजन के द्वारा पर्याप्त मात्रा में जिंक प्राप्त नहीं कर रहे हैं तो इसके कारण आप में कुछ लक्षण विकसित हो सकते हैं। इन लक्षणों में मुख्य रूप से बाल झड़ना, सतर्कता में कमी और सूंघने व स्वाद को महसूस करने की शक्ति कम होना आदि शामिल होते हैं। डॉक्टरों को संदेह होता है कि किसी व्यक्ति के शरीर में जिंक की कमी उस व्यक्ति की परिस्थितियों, लक्षणों और जिंक के सप्लीमेंट्स पर प्रतिक्रिया पर निर्भर होती है। जिंक की कमी को ठीक करने के लिए डॉक्टर मरीज के लिए कुछ प्रकार के जिंक के सप्लीमेंट्स भी लिख सकते हैं। जिंक की कमी के लक्षण जैसे स्तन cancer, prostate cancer, sinusitis, allergy, भूख कम लगना, डायरिया, रूखी त्वचा, आंख में संक्रमण, बाल झड़ना, यौन संबंधी रोग या नपुंसकता, त्वचा पर धब्बे बनना, नाजुक नाखून, उंगलियों के नाखून पर निशान पड़ना, बालों में रूसी, कद छोटा रह जाना, प्रतिरक्षा प्रणाली कमजोर होना, अनिद्रा, बांझपन, सूंघने या जीभ द्वारा स्वाद का अनुभव करने की शक्ति कम होना, कामेच्छा में कमी, बार-बार जुकाम होना, त्वचा पर चकत्ते होना आदि लक्षण हो सकते हैं। डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए? ज़्यादातर मामलों में जिंक की कमी होने से कोई इमरजेंसी स्थिति पैदा नहीं होती। ऐसा कहा जाता है कि यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करवाती हैं और आपको लगता है कि आप में जिंक की कमी है, ऐसी स्थिति में डॉक्टर के पास जाना बेहद ज़रूरी है। गर्भ को स्वस्थ रूप से विकसित होने के लिए जिंक बहुत महत्वपूर्ण मिनरल होता है। यदि आपको पता है कि आप में जिंक की कमी है और आपको कुछ दिनों से दस्त भी हैं, तो ऐसे में आपको डॉक्टर से मदद लेनी चाहिए। जिंक एक ऐसा मिनरल होता है जो इन्फेक्शन से लड़ने में आंतों की मदद करता है और इसके बिना इन्फेक्शन और अधिक गंभीर हो सकता है। इनमें से कोई भी समस्या महसूस होने पर आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए।
जैसे चक्कर आना और मतली महसूस होना, अचानक से सिर दर्द होना जो ठीक नहीं होता है, बेहोशी की हालत जैसा अनुभव होना। जिंक की कमी को पूरा करने के लिए क्या खाना चाहिए? जैसे अदरक, ओट्स, मूंगफली, बादाम, अखरोट, फलियां, रेड मीट, चिकन, बीज, गेहूं के अंकुर, वाइल्ड राइस आदि का सेवन करना चाहिए। सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.